तुम्हारी वीडियो को वायरल करने में 90 परसेंट हाथ thumbnail का होता है। बिकॉज तुम thumbnail को फोकस करके अपने व्यू 80 से 90 परसेंट इंक्रीज कर सकते हो। अगर तुम्हें लगता है कि अट्रैक्टिव thumbnail बनाने के लिए अच्छा पीसी या सॉफ्टवेयर की जरूरत है तो तुम्हें बता दूं कि मैं अपने सारे thumbnail मोबाइल से ही बनाता हूं। अट्रैक्टिव thumbnail बनाने के लिए स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस बताऊंगा। अगर तुम्हारा thumbnail YouTube पे अपलोड करने के बाद ब्लर हो जाता है तो उसका भी सोल्यूशन इस वीडियो में जरूर बताऊंगा। thumbnail बनाने के लिए मैं दो ऐप यूज करता हूं, पहला PixLLab, दूसरा canva. ये दोनों ऐप ऑलमोस्ट फ्री है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, डाउनलोड कर सकते हो। अट्रैक्टिव thumbnail बनाने के लिए कुछ चीजों का ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। thumbnail बनाने के लिए सबसे पहले तुम्हें वीडियो का टाइटल एंड पर्पज क्लियर होना चाहिए। पर्पज मतलब तुम वीडियो क्यों बना रहे हो। वीडियो का टाइटल एंड पर्पज पता होने के बाद एक और क्वेश्चन आता है, हम thumbnail बनाते क्यों हैं? thumbnail बनाने के सिर्फ दो रीजन होता है। पहला, thumbnail इतना अट्रैक्टिव बनाना चाहिए कि ऑडियंस का अटेंशन ग्रैब कर सके। दूसरा, अपने thumbnail में इतना इमोशन ऐड कर दो कि ऑडियंस को thumbnail पे क्लिक करना ही पड़े। फॉर एग्जाम्पल, इस thumbnail में मैं जितना भी एलिमेंट्स यूज किया हूँ, चाहे वो बैकग्राउंड हो, चाहे वो टेक्स्ट हो, चाहे वो इमेज हो या फिर एरे हो, ये सारे एलिमेंट यूज किया हूँ thumbnail को अट्रैक्टिव एंड क्लिकेबल बना सकूं। हमें किसी भी thumbnail को अट्रैक्टिव और क्लिकेबल बनाने के लिए हमें चार चीजों की जरूरत पड़ती है। First background, second text, third image, fourth colour combination, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। Now text, तुम्हारे thumbnail में टेक्स्ट सही के साथ सही अलाइनमेंट भी होनी चाहिए। thumbnail में ज्यादा टेक्स्ट ना हो, उसका साइज और कलर सुटेबल हो। thumbnail बनाने में ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो कि टेक्स्ट का फॉन्ट अच्छा होना चाहिए ताकि ऑडियंस आसानी से टेक्स्ट को रीड कर सके, वीडियो पे क्लिक कर सके। अगर तुम thumbnail में गलत फॉन्ट यूज किया तो ऑडियंस को पता होना चाहिए कि तुम्हारी वीडियो में आखिर है क्या, अदरवाइज तुम्हारी वीडियो पे कोई क्लिक नहीं करेगा। इसलिए फॉन्ट हमेशा सही यूज करें। हर यूट्यूबर ज्यादातर फॉन्ट सैंस सेरिफ यूज करते हैं, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, डाउनलोड कर सकते हो। टेक्स्ट का कलर ऐसा रखो जो बैकग्राउंड से मैच कर सके। इसके लिए तुम्हें कलर कॉम्बिनेशन के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होना चाहिए, जिससे बैकग्राउंड का कलर कॉम्बिनेशन अच्छा होगा तो thumbnail 100% अट्रैक्टिव लगेगा। फॉर एग्जाम्पल, इस टेक्स्ट का कलर अगर मैं ब्लू रख देता हूँ तो thumbnail बहुत ही बेकार लगेगा। इसलिए कलर कॉम्बिनेशन पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ये कुछ कलर कॉम्बिनेशन है जो हर यूट्यूबर अपनी वीडियो को thumbnail बनाने में यूज करते हैं। thumbnail को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कुछ इमेजेस भी यूज कर सकते हो। नाउ बैकग्राउंड, thumbnail बनाने से पहले हमें बैकग्राउंड डिसाइड करना होगा। अच्छा बैकग्राउंड के लिए तुम्हें PixLLab वेबसाइट पे आना पड़ेगा और सर्च बार में टाइप करना है ब्लैक बैकग्राउंड और ब्लैक बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लेना है। अब आना है तुम्हें PixLLab पे, यहाँ पे अपने बैकग्राउंड को ओपन कर लो। उसके बाद यहाँ पे इसको ऐड करने के बाद यहाँ से इंक्रीज पीएनजी को ऐड कर लो, जिसका लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहां से तुम डाउनलोड कर सकते हो। इस पे टैक्स अगर तुम्हारे PixLLab में ऐड हो चुका है तो यूज कर सकते हो, वरना हम इसको फुल अल्ट्रा एचडी में एक्सपोर्ट कर लेंगे।
एक्सपोर्ट करने के बाद हम चलेंगे canva पे। canva पे हम इंक्रीज वाले पीएनजी को ऐड करेंगे, उसके बाद टेक्स्ट को ऐड करेंगे, उसके बाद टेक्स्ट के कलर को मैच करेंगे। देन हमारा thumbnail रेडी हो चुका है। इसको एक्सपोर्ट करके अपनी वीडियो पे यूज कर सकते हो। अगर तुम लोगो बनाना चाहते हो, तुम्हें नहीं पता कि लोगो कैसे बनाए, तो इस वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हो। तुम्हें लोगो बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैं कुछ एआई टूल बताया हूँ, यहाँ तुम्हें लोगो बना के बहुत आसानी से तुम्हें दे देगी, जो कि बिल्कुल फ्री रहेगा।